चेष्टा ने Jimmy से पूछा, आखिर ऐसा क्या करते हैं यूट्यूबर्स की इतनी ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग्स है यूट्यूबर्स की? और आज के टाइम में यूट्यूबर्स के आगे टीवी के एक्टर्स पिछड़ते जा रहे हैं। दरअसल होता यह है कि Fukra Insaan temptation island में एंट्री करते हैं, उसके बाद जब वो जाते हैं तो यहाँ पर Jimmy, चेष्टा और निखिल हमें साथ में बैठे हुए दिखाई देते हैं और वो यूट्यूबर्स के बारे में बात कर रहे होते हैं। तो यहाँ पर चेष्टा पूछती है Jimmy से कि तुम Fukra Insaan को पहले से जानते हो? तो Jimmy कहते हैं कि हाँ वो मेरा दोस्त है। तो फिर चेष्टा Jimmy से कहती है कि Elvish एंड फुकरा दोनों ही काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गए हैं बिग बॉस से आने के बाद। तो यहाँ पर Jimmy उनको कहते हैं कि ये दोनों ही बिग बॉस से पहले से भी YouTube पर काफ़ी ज़्यादा अच्छा कर रहे थे, पर बिग बॉस से आने के बाद इनका फेम दस गुना हो गया है। तो चेष्टा यहाँ पर Jimmy से पूछती है कि ऐसा क्या करते हैं यूट्यूबर्स, अपनी वीडियो में क्या डालते हैं कि उनकी इतनी ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग्स एंड टीवी एक्टर्स उनके सामने डल नज़र आते हुए। तो यहाँ पर Jimmy मजाक मजाक में कहते हैं कि बता देंगे तो आप नहीं कर लोगे। तो यहाँ पर चेष्टा हंसते हुए कहती है कि वीडियो जो तुम बनाते हो वो हम सब देखते ही तो हैं, उसमें छुपाने वाली क्या बात है। तो यहाँ पर निखिल कहते हैं कि इन लोगों ने अपने कल्चर को रिप्रेजेंट करा है और इसी वजह से कॉमन मैन इनसे कनेक्ट कर पाता है। और फिर निखिल Elvish का एग्जाम्पल देते हुए कहते हैं कि आपने देखा होगा कि बिग बॉस ने उन्होंने हरियाणवी का यूज़ किया है जिससे कि कॉमन मैन उनसे कनेक्ट हो पाया है। तो Jimmy इस बात से एग्री करते हुए कहते हैं कि ऑडियंस के साथ डायरेक्ट कनेक्शन ही हम लोगों को रिलेटेबल बनाता है, हमारे फैंस हम तक आसानी से पहुंच सकते हैं, जबकि आप लोग यानी कि टीवी एक्टर्स एक किरदार को निभाते हैं जिससे कि आप लोगों की पहचान उस तरीके से नहीं बन पाती जैसे यूट्यूबर्स की होती है। Jimmy कहते हैं कि यूट्यूबर्स से हर एक फैंस आसानी से कनेक्ट हो पाता है एंड यूट्यूबर्स उनकी पहुंच तक पहुंच पाते हैं, जबकि TV actors and Bollywood actors के फैंस उन तक आसानी से नहीं पहुंच पाते। तो यहाँ पर चेष्टा कहती है कि मेरे भाई ने आने से पहले मुझसे बोला था कि जब मैं बाहर आऊँगी तो वो मेरा एक व्लॉगिंग चैनल खोलेगा और फिर मैं भी व्लॉगिंग करूँगी। इस पर Jimmy एग्री करते हैं, कहते हैं कि आप प्रैक्टिस कर सकते हो यहीं से। तो चेष्टा कहती है कि तुम मेरी प्रैक्टिस करवा दो, रोज़ मुझे प्रैक्टिस करवाना ताकि जब मैं बाहर जाकर अपना व्लॉगिंग चैनल खोलूँ तो मैं आसानी से व्लॉग कर पाऊँ।